हरे कृष्णा। तो किसने ये प्रश्न पूछा था कि abortion के बारे में, गर्भपात ये ठीक है क्या, गलत है क्या? सो, काफ़ी लोग सोचते हैं कि ये सेंसिटिव प्रश्न है, ये पर्सनल प्रश्न है, लेकिन जिन्होंने पूछा वो एक पूछ रहे थे कि शास्त्र का दृष्टि क्या है, सच्चाई क्या है। सो, हम देखेंगे पहले ये चीज़ कि दुनिया में अगर हम देखेंगे काफ़ी कंट्रीज़ जो है जिसमें गर्भपात ने इलीगल कर दिया कि लोग नहीं कर सकते। इंडिया में 1971 से ही मुझे लग रहा है ये लीगलाइज्ड हैं, मतलब कर सकते हैं, तब से abortion चल रहा है। और इंडिया में काफ़ी लूज लॉज हैं, मतलब बहुत आसान से I think छः महीना तक भी आप abortion कर सकते हैं। दुनिया में काफ़ी कंट्रीज़ ने इलीगल कर दिया, खास करके मुस्लिम कंट्रीज़ ने, क्योंकि वो अच्छा नहीं है, मतलब बच्चे के अंदर मारने का मतलब वो बहुत क्रूरता है। सो, इसके मतलब चर्चा करने का हम पहले देखें शास्त्र में क्या बता रहे हैं। शास्त्र में कहते हैं कि कोई भी हिंसा ना करे, खास करके पांच प्रकार के आ, लोग हैं। हाँ? पहले जो है बाल बच्चे, वो कभी हत्या नहीं करने का। दूसरा जो है स्त्रियां, महिला, वो कभी हत्या नहीं करने का। तीसरा जो है ब्राह्मण, उसको भी हत्या नहीं करने का। चौथा जो है वृद्ध, उसको भी कभी हत्या नहीं करने का। और पांचवा जो है ब्राह्मण, उसको कभी हत्या नहीं करने का। सो ये सब बहुत बड़ी पाप है। तो शास्त्र में ऐसा उल्लेख आते कि ब्रा ब्रह्म हत्या या ब्राह्मण को हत्या करने के सबसे बड़ा पाप है। लेकिन इससे बड़ा क्या है, जो अगर बाल बालक को मारते, इससे और कठिन पाप है। क्योंकि ब्रह्म हत्या से भी हम कुछ प्रयास चित्त करके उसके बाहर आ सकते हैं, लेकिन जो बालक को मारते हैं इसका कुछ प्रयाश्चित नहीं है। क्यों? हम देखेंगे जो गर्भ में आया बहुत बड़ी मुश्किल से भगवान का अनुग्रह के कारण, उसका भी एक जीवात्मा जो शरीर मिला अभी, वो भी मानव का शरीर है। और अब मानव का शरीर, उसको मौका है, चांस है इस दुनिया संसार को बाहर आने का, मुक्ति करने से, उसको आपको उसका चांस को भंग करके, ब्रेक करके, ये बहुत डेंजर है, ये बहुत खतरनाक है, ये सबसे बड़ा हिंसा है कि आप दूसरा का प्रोग्रेसिव पाथ को रुका दिया। वो प्रगति चल रहे हैं। हाँ, मानव का शरीर मिला, उसको चांस है, संधि है कि शायद इस जन्म उसको सफल कर सकते हैं, लेकिन हमने उसको रुका दिया, उसको चांस ही नहीं है, ना उसको वापस झगड़ा कर सकते, ना उसको कुछ बोल सकते, ना कुछ नहीं है। तो बहुत एक निष्पाप, एक प्रकार की निष्पाप का परिस्थिति में, वो इनोसेंट परिस्थिति में वो मर गया। तो इसलिए बहुत ही हाइट ऑफ क्रुएलिटी है, क्योंकि अगर एक दूसरे के साथ युद्ध करना, झगड़ा करना, फाइट करना, तो थोड़ा समतोल होना चाहिए।
लेकिन जो बिना शस्त्र शस्त्र, बिना कुछ ये है, पॉसिबिलिटी है, उसको अगर मारेंगे बहुत बड़ा क्रूरता है। सो फिर भी लोग कहते हैं, काफ़ी लोग आर्गुमेंट देते हैं कि माई लाइफ माई बॉडी, ये मेरा शरीर है, मेरा जीवन है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तू कौन है बोलेगा। तो इसका उत्तर हम क्या दे सकते हैं कि जैसे लोग ड्राइ-, गाड़ी ड्राइविंग करते हैं रोड पे, वो बोल सकते हैं मेरा गाड़ी है, मेरा पेट्रोल है, तू क्या जाते हैं, मेरे को ऐसे ड्राइविंग करना, ऐसा बोल सकते हैं? नहीं, क्योंकि वो ड्राइविंग करे पब्लिक एरिया में, बराबर, तो फिर वो फॉलो ही करना पड़ेगा। तो वैसे भले ये हश-, हमारा शरीर, हमारा जीवन, लेकिन हम रहते किधर? समाज में। और जो जीवात्मा जो आपका शरीर के अंदर, पेट के अंदर है, आप उसके ऊपर कंट्रोल कैसे करते हैं? आपने सेलेक्ट किया कौन सा आत्मा? नहीं, तो वो भी किसी ने दिया, किसी ने सैंक्शन किया, तब आपको मिला। तो हम ऐसा नहीं बोल सकते कि मेरा जीवन, मेरा शरीर, हाँ, ये गलत है आर्ग्यूमेंट। अभी दूसरा हम देखें, लोग आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, कुछ कुछ लोग जैसे कुछ रेप केस हुआ, हाँ, रेप केस होने के बाद स्त्रियाँ जो है गर्भवती बन जाते हैं, तो वो बहुत दुखित है, उसका बच्चे क्यों रखने का, ये रेपिस्ट का बच्चा है, मुझे गर्भपात करना, ये सही है क्या गलत है। तो इसलिए मैंने तीन आंसर लिखा कि पहले जो हम Condition देखना पड़ेगा कि उसको शर्त क्या है, क्या Condition है। कि कभी-कभी लेडीज़ जो है जब भी गर्भवती में बहुत कठिन परिस्थिति में कि इसको लाइफ थ्रेटन्ड है, ये बच्चे के कारण माँ मर सकते हैं, तो डॉक्टर बोलेंगे इसको बच्चे को अबॉर्ट करना, तो ऐसा परिस्थिति भी है, तो वो सोचना पड़ेगा। हाँ, ऐसा नहीं कि ये सही या गलत पक्का नहीं है। हाँ, कर्मा के कारण कभी-कभी बच्चे को माँ मारते, कभी-कभी माँ बच्चे को मारते, कितना खतरनाक है देखो दुनिया का, है ना। सो पहले वो शर्त हम देखना पड़ेगा कि शायद माँ को बचाने के लिए बच्चे को मारना पड़ेगा, लेकिन फिर भी कर्मा लगेगा, ऐसा सोचो मत कि सही किया कर्म से बाहर आ गया, नहीं। दूसरा जो है हम देखो परिस्थिति क्या है, Circumstances क्या है। जैसे कुछ लोग रेप हुआ, सो अगर कुछ कुछ मैंने सुना, जैसे कुछ लेडीज़ हैं, भले उसका रेप हुआ फिर भी वो बच्चे को रखे क्योंकि वो सोचे ये बच्चे निष्पाप हैं, वो आदमी ने गलती किया, मैंने इसको क्यों पनिश करना, तो वो Condition देखना पड़ेगा। तीसरा जो है Conviction है, कितना आपका श्रद्धा है, कितना आपका फेथ है, कितना आपका कन्विंस्ड है कि ये करना कि नहीं करना। अल्टीमेटली जो भी कार्य हम कर रहे हैं हमको ही भोगना पड़ेगा। हाँ, जो वृक्ष हमने प्लांट किया वो उसका फल ही हम भोगना पड़ेगा। तो शास्त्र का उल्लेख है ये गलत है, तो हम देखना पड़ेगा। जैसे एक हमारे इस्कॉन का समाज में एक बहुत फेमस स्टोरी है, एक डॉक्टर हैं, उसका जो एक पहले बेटी जो मिला उसका थोड़ा हैंडीकैप है, डाउन सिंड्रोम के कारण वो you know उसका पूरा मेंटली चैलेंज था।
सो, लोग बोलने लगे कि जब भी वो प्रेगनेंसी टाइम माँ को कि ये बच्चे को अबॉर्ट करो, अगर ये पैदा होंगे तो उसका पूरा अपंग हो जाते, आपका पूरा पूरा जीवन जाएगा उसको संभालने के लिए। तो उस टाइम में वो माँ बाप जो है वो लोग बोल रहे हैं कि हम लोग भक्त हैं, हम लोग ऐसा सब नहीं करेंगे, जो भी है ये हमारा कर्म का फल ही है, हमको भोगना ही पड़ेगा। अगर हम सोचेंगे अब भी उसको ख़त्म करेंगे, लेकिन वो कर्म का रिएक्शन तो दूसरे रूप में आएगा ही आएगा, ये भी कर्मा का प्रतिक्रिया का रूप ही है, तो स्वीकार करो जो भी परिस्थिति है। तो उन्होंने स्वीकार किया। लगभग 20 साल तक उसको संभाल संभाल के, संभाल संभाल के, खर्चा करके, ये करके, वो करके काफ़ी चीज़ किया। और एक दिन कुछ समय के बाद वो जो लड़की जो है वो अपने आप भी देहांत हो गया, वो बीमारी के कारण। सो मम्मी पापा बोला देखो हमने अपना कर्तव्य किया, हमको पता है ये जाने वाले हैं, लेकिन आ गया हमारे परिवार में, जितना हो सकते इसको पूरा कृष्ण भक्ति दे दिया और हम रेडी हैं उसको छोड़ने के लिए अभी। तो वो Conviction आपका कितना है कि आपको कितना स्वीकार कर सकते हैं, क्योंकि संभालना पड़ेगा। सो इस टॉपिक में सही गलत उसको परिस्थिति सिचुएशन डिस्कशन करके हम देखना पड़ेगा। हाँ गलत तो है ही है, सबको पता है, लेकिन क्या करूँ कैसे करूँ, अलग-अलग परिस्थिति को पर्सनली इंडिविजुअली देखना पड़ेगा। इन जनरल हम बोल सकते हैं गलत ही है, लेकिन लोग के साथ थोड़ा काउंसलिंग, थोड़ा ये बातचीत कि ज़्यादातर जो लोग मस्ती में बिना रिस्पॉन्सिबल में जो गलत you know girlfriend boyfriend करके फिर प्रेगनेंसी हुआ, फिर abortion करना, ये तो क्लियर कट गलत है, ये क्लियर कट बिना रिस्पॉन्सिबल गड़बड़ है, ये तो पाप ही है। लेकिन बाकी परिस्थिति जो मैंने कहा, जैसा माँ का लाइफ डेंजर में, या रेप हुआ, या बच्चे शायद अपंग या मेंटली चैलेंज हो सके, तो ये सब चीज़ हमको अच्छे तरफ से खुद का Conviction, खुद का circumstance और Condition सब देख देख के डिसीजन लेना पड़ेगा। लेकिन वास्तव में अगर क्लियर कट शॉर्ट आंसर चाहिए कि गर्भपात जो है पाप या चलेगा, ये तो पाप ही है, क्योंकि ये मर्डर है। और जो जो लोग ना खास करके युवा पीढ़ी जो है, जो मस्ती करके एक्सीडेंटली प्रेग्नेंट हो गया, फिर लेडी साइड मुझे नहीं चाहिए, वैशा, ये गर्लफ्रेंड, क्लब्स में जाते, पब्स में जाते, सो उनका जो मेथड है abortion करने का, एक्चुअली उसका शरीर बहुत हानिकारक बन जाता है। उसका कैसे वो एम्ब्रियो को निकालते, कैसे उसको फीटस को कट करते, निक-, मारने का, सो बहुत कठिन है। कुछ कुछ लोग इंजेक्शन डालते हैं उसको फीटस को मारने के लिए, लेकिन बाद में वो, अम, कक्ष जो है, what से द यूट्रस जो है, वूम जो है, उसको टॉक्सिक बन जाते हैं, टॉक्सिक इन्वायरमेंट करके वो फीटस मर जाते हैं। तो ये सब चीज़ आगे में वो लेडी का next conceiving, next delivery, next pregnancy बहुत कठिन आ जाते हैं, अलग-अलग प्रतिक्रिया है, रिएक्शंस आ जाते हैं।
सो ये सब चीज़ अननेसेसरी है कि लोग अपना इंद्रियों को कंट्रोल नहीं कर सकते, अपना इतना कामुक, इतना ये है कि दमन नहीं है इंद्रियों में, कंट्रोल नहीं है, फ्री मिक्सिंग चल रहे है, तो ये सब ये प्रॉब्लम्स आते हैं। तो ये क्लियर कट गलत है, नहीं करना चाहिए। इसके अलावा जो है हमको चर्चा करना, सो जितना हो सकते ये प्रॉब्लम आने से पहले दूर रहो। इसलिए पहले पहले हमें एक ऑडियो शेयर किया था कि बॉयज़ एंड गर्ल्स में फ्री मिक्सिंग चलेगा कि नहीं चलेगा। तो ये एक्चुअली एक रीज़न है कि फ्री मिक्सिंग होने से ही धीरे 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 गड़बड़ होता है। मेरे जब भी मास्टर्स कर रहा था मेरा इंजीनियरिंग, तो उसमें मेरा क्लास में एक लड़का था, उसका ऑलरेडी शादी हुआ, दो बच्चे हैं। तब लोग हम ट्वेंटी थ्री ईयर्स ओल्ड था, twenty twenty two years old, बाईस साल में था। मुझे भाई तू इतना जल्दी शादी हो गया? तो बोला हाँ क्या बोलो, एक्सीडेंट हो गया, अठारह साल से एक्सीडेंट हो गया, मतलब प्रेग्नेंट हो गया गर्लफ्रेंड, तो शादी करना पड़ेगा, वो ऐसा बोल रहे हैं। तो ये बहुत मतलब गलत चीज़ ना, बिना सोच के, बिना प्लानिंग करके, बिना इच्छा है बच्चे आ गया, अभी एक भार जैसा आपको संभालना पड़ेगा, कितना खतरनाक है। तो जितना हो सकते हमको हमेशा रिस्पॉन्सिबल रहना चाहिए, शास्त्र के अनुसार फॉलो होना चाहिए, और ये सब जो फालतू चीज़ है तो दूर रहो। भगवान ने बहुत सुंदर सिस्टम दिया, किसी का इच्छा है तो बहुत आशीर्वाद के साथ शादी करो और प्रेम के साथ बच्चे को स्वीकार करो, हाँ, और प्रेम के साथ उसको बढ़ाओ। तो ये सब चीज़ दूर रहेंगे जितना हो सकते। आर्टिफिशियल कॉन्ट्रसेप्टिव्स और abortion, ये सब चीज़ just licence for wrong enjoyment, वो बहुत ही गलत है। हरे कृष्णा।